हां जी हमारा आज का टॉपिक क्या है रेंट पेबल टू फॉर यूज ऑफ प्रॉपर्टी अब ये क्या कलेश है समझना ज़रा पहले जबात को यहां पर यह एक्स का घर है और यह वाई का घर और यह वाई के पास जो और प्रॉपर्टी है एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी है बाई ज़रूरी थोड़ी है दोनों के पास बराबर ही समान हो घर पे अच्छा दोनों ने मिल के business शुरू करने का सोचा तो दोनों अपने घर से क्या लेकर आए cash लेकर आए हाई या ना अच्छा ये भी अपने घर से पैसे लेकर आया तो पैसा कितना आगया बिजनेस के अंदर दस लाग रुप UV आगये अच्छा इनोंने एक फरनीचर खरिता ये फरनीचर हमारी बैलेशशीस में नदर आएगा फिर दोनोंने एक मसीन भी खर fine ती the machine भी यहां पर नदर आएगी दोनोंने car भी खरीदी car भी यहां पर नदर आएगी पर business को चलाने के लिए एक property की भी तो ज़रॉरत है सठवार, सड़क पर थोड़ी काम करोगे, अभी तक property तो है यह नहीं, अब क्या करूँ? बताओ, property तो है यह नहीं? अब तुम कहोगे property खरीद लो, property का rate पता किया, तो market में कोई भी property 50 लाग से कम नहीं है, इन्होंने विजनस में पैसा ही कितना लगाया है, अब क्या करूँ तो इन्होंने सोचा property rent पे ले लेते हैं property का rent पे पता करने गए rent भी बहुत ज़ादा एक लाग रुपे महीना, पचाथा जार रुपे महीना बहुत ज़ादा ज़ादा rent मांग रहे थे नहीं मिल रही, क्या करें बंद कर दें, business हाँ जी हाँ y से request करेंगे कौन request करेंगा कि भाई अपनी ये वाली property यूज करने दे तो तुम्हें क्या लगता है y मान जाएगा मानेगा, पर free में नहीं मानेगा, y क्या कहेगा कि मुझे इसके लिए rent चाहिए अच्छा, x कहेगा ठीक है ठीक है, अगर profit हो गया बोलो, y क्या कहेगा मुझे मतलब नहीं है profit हो या loss हो मुझे इसका rent चाहिए इसका मतलब, इस property का जो rent है, वो business के लिए किस nature का खर्चा है, कुछ chargeable nature का खर्चा हुआ, अच्छा सोचो जरा जो property rent पे ली गई ये वाली ये यहाँ पहले दिन से ही किराय पे ले ली, और इसका किराया वाई ने, इंसानियत दिखाते हुए, कह रहा है, मात्र 20,000 रुपे महीने पे मैं इसे देने के लिए तयार हूँ, चलो एक, दो, तीन, चार पांच, छे, साथ, आठ, नो 10, 10 महीने का किराया फर्म ने वाई को पे कर दिया, इसकी एंट्री क्या डलेगी, 10 महीने की एंट्री चलो, बताओ रेंट अकाउंट डबिट्टू कैश कितना? 2 लाख आ गया, बिल्कुल ठीक है अच्छा, 2 महीने का रेंट अभी देना बाकी है एंट्री डालोगे कि नहीं डालोगे एंट्री क्या डलेगी यहां पर भी एंट्री यही डलेगी रेंट अकाउंट डेबिट टू रेंट आउट्सेंडिंग या रेंट पेवल भी लिख सकते हैं, दोनों बिल्कुल ठीक है कितना? 40,000 अच्छा एक एंट्री यहां पर ओर डालेगी जो डेबिट हुआ है न यह टोटल कितना? 2,40,000 इसे P&L में भीज़ेंगे कि P&L अप्रोप्रिएशन में? यह P&L में जाएगा क्योंकि चार्जेबल खर्चा है एंट्री रलेगी प्रोफिट और लॉस अकाउंट डेबिट टू रेंट अकाउंट कितना? 2,40,000 तो यहां पर रेंट का खर्चा भी आजाएगा P&L के अंदर 2,00,000 फिर यहां पर प्रोफिट निकलेगा वो प्रोफिट नीचे जाएगा यहां पर पार्टनर्स में बढ़ जाएगा clear है? और जो रेंट पेबल है यह बैलेंट शीट में लाइबिलिटी साइट चला जाएगा Is it clear now? बस तो फिर खेल खतम आओ एक question आगया है के रहे किया और सिया 2 पार्टनर्स हैं दोनों का रेशियो क्या है? equal है, ठीक है के रहे, सिया has given her property on rent to the firm on a monthly rent of Rs. 25,000 firm paid her rent from April to लोजी जनवरी यही तो होगी के रहे, यहां से लेके यहां तक का यानि कि 10 महीने का rent पे कर चुके हैं और 2 महीने का rent पे करना बाकी है rent for the month of February and March are yet to be paid journal entry मांग रहे है क्या है यार यह बताओ, यहां की entry क्या होगी? rent account a bit to cash, कितना? 25,000 into 10, और 2 महीने की entry rent account a bit to rent payable, या rent out spending 50,000, clear है? आगे तो